ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे। दोस्तों, आज आप सुनेंगे उत्पन्ना Ekadashi Vrat Ki Katha. और जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस बार Ekadashi का व्रत दो दिनों तक धारण किया जाएगा। कई भक्त हैं जो कि 8 दिसंबर को ये व्रत धारण कर रहे हैं और कई भक्त 9 दिसंबर को उत्पन्ना एकादशी का व्रत धारण करेंगे। और बहुत से भक्त हैं जो कि 8 और 9 दिसंबर दोनों ही दिन Ekadashi का व्रत धारण कर रहे हैं। तो आपने चाहे 8 दिसंबर को व्रत धारण किया है या फिर 9 दिसंबर को, या फिर आप दोनों दिन व्रत धारण कर रहे हैं। व्रत का पारण आपको कब करना है, कैसे करना है, इसकी जानकारी आपको कथा के बाद में वीडियो में दी जाएगी। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की Ekadashi को भगवान विष्णु के शरीर से एक तेजस्विनी कन्या के रूप में महादेवी Ekadashi का प्रादुर्भाव हुआ था। यही कारण है कि मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की इस Ekadashi को उत्पन्ना एकादशी कहा जाता है। और आज के दिन भगवान विष्णु के सोलह कला निधान पूर्णावतार भगवान कृष्ण की पूजा की जाती है। भगवान कृष्ण की पूजा में नैवेद्य के रूप में केवल फल ही अर्पित किए जाते हैं। और जो भक्त Ekadashi का व्रत धारण करते हैं उत्पन्ना एकादशी का, उन्हें फलाहार में केवल फलों का ही भोजन करना चाहिए, कुट्टू या फिर सिंघाड़े के आटे का प्रयोग नहीं करना चाहिए। एक बार की बात है, नैमिषारण्य तीर्थ में पुराण कथाओं को सुनने और धर्म के मर्म को जानने के इच्छुक अठासी हजार ऋषि मुनियों से श्री सूत जी ने कहा, हे ऋषियों, द्वापर युग में धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण जी से पूछा कि हे प्रभु, कृपा करके Ekadashi व्रत के विधि, उनके महत्व तथा उनसे प्राप्त होने वाले फलों के बारे में विस्तार पूर्वक कुछ बतलाइए। हे देवकी नंदन, Ekadashi के व्रत में किस देवता का पूजन करना चाहिए तथा कौन कौन से कार्य करने तथा कौन कौन से कार्य नहीं करने चाहिए, इसके बारे में मुझे स्पष्ट रूप से बतलाने की कृपा करें। इससे हमारा और भविष्य में आगे आने वाली पीढ़ियों का कल्याण होगा। अतः आप इस बारे में हमें पूर्ण जानकारी देने की कृपा करें। युधिष्ठिर के इन प्रश्नों को सुनकर मंद मंद मुस्कुराते हुए भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे युधिष्ठिर, तुम्हारा प्रश्न अत्यंत उत्तम और लोकोपकारी है, अतः ध्यान से मेरी बातों को सुनो। शास्त्रों के अनुसार हेमंत ऋतु में मार्गशीर्ष अर्थात अगहन मास के कृष्ण पक्ष की Ekadashi अर्थात ग्यारस तिथि को Ekadashi का जन्म हुआ था। यही कारण है कि इस उत्पन्ना एकादशी से ही व्रत का प्रारंभ किया जाना चाहिए। महान कल्याणकारी देवी Ekadashi के जन्म की कथा सुनाने से पहले मैं तुम्हें इन व्रत का विधान बतलाता हूँ, उसे ध्यानपूर्वक सुनो और फिर प्रत्येक Ekadashi के व्रत में इस विधान का पालन करो। भगवान श्री कृष्ण आगे बोले, हे कुंती पुत्र, एकादशियों के व्रत में अन्न खाने का पूरी तरह से निषेध है। अतः दशमी को सायं भोजन करने के बाद मुख और दांतों को दातून आदि से भली प्रकार साफ कर लें, जिससे कि दांतों में किसी प्रकार का अन्न फंसा न रह जाए। रात्रि में कुछ भी खाना पीना नहीं चाहिए और अधिक बोलना तथा स्त्री प्रसंग भी वर्जित है। Ekadashi को प्रातःकाल चार बजे उठकर सर्वप्रथम व्रत का संकल्प करें। संकल्प वाक्य इस प्रकार है। अमुक संवत्सरे, पहले संवत्सर का नाम ले, मार्गशीर्ष मासे कृष्ण पक्षे पुण्यदायिनी Ekadashi तिथौ अमुक वासरे, जो वार का नाम हो, अमुक गोत्रोत्पन्नो, अपने गोत्र का नाम लीजिए, अमुक नामनो हम, अपने नाम का उच्चारण करने के पश्चात ब्राह्मण को शर्मा हम, क्षत्रिय को वर्मा हम, वैश्य को गुप्तो हम और शूद्र को दासो अहम कहना चाहिए। सकल जन्म जन्मांतर अर्जित पापानि तेषाम शमनार्थम Ekadashi व्रतम हम करिष्ये, अर्थात जन्म जन्मांतर के अर्जित किए हुए पापों से मुक्ति के लिए Ekadashi व्रत का पालन मैं कर रहा हूँ या फिर कर रही हूँ। इस प्रकार से व्रत का संकल्प लेना चाहिए। इसके बाद शौच आदि से निवृत्त होकर नदी, तालाब, बावड़ी अथवा कुएं पर जाकर नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर व्रत करने वाले को स्नान करना चाहिए। यह Ekadashi का पवित्र व्रत चोर, पाखंडी, पर नारीगामी, निंदक, मिथ्याभाषी और किसी भी पाप करने वाले पुरुष व स्त्री को नहीं करना चाहिए और न ही Ekadashi व्रत करने वालों को ऊपर बताए दुर्गुणों वाले व्यक्तियों से बात ही करनी चाहिए। यदि भूल से ऐसे लोगों से वार्तालाप हो भी जाए तो प्रायश्चित के रूप में भगवान सूर्यदेव का दर्शन करने से समस्त पाप दूर हो जाता है। स्नानोपरांत धूप, दीप, नैवेद्य आदि सोलह वस्तुओं से श्री विष्णु भगवान का पूजन करें और रात्रि को दीपदान करें। यह श्रेष्ठ कर्म सच्चे हृदय से भक्ति तथा श्रद्धा से युक्त होकर करना चाहिए। रात्रि में सोना तथा स्त्री प्रसंग करना वर्जित है। Ekadashi की समस्त रात्रि भजन कीर्तन करना चाहिए और मनन करना चाहिए, सत्संग करना चाहिए। पहले कभी जाने या अनजाने में जो भी पाप हुए हैं उनके लिए प्रभु से क्षमा प्रार्थना करनी चाहिए। गुणी और धर्मात्मा स्त्री पुरुषों को चाहिए कि कृष्ण पक्ष तथा शुक्ल पक्ष दोनों ही पक्षों की एकादशियों को समान समझें। इस विधि से Ekadashi व्रत करने वाले भाग्यशाली पुरुष व स्त्री मन चाहा फल प्राप्त करते हैं। शंखोधार तीर्थ में स्नान करने के पश्चात श्री भगवान विष्णु के दर्शन करने से जो फल प्राप्त होता है वो Ekadashi व्रत के सोलहवें भाग के समान भी नहीं होता, ऐसा शास्त्रों का मत है। व्यतिपात के दिन दान करने से लाख और संक्रांति में दान करने के पुण्य से चार लाख गुना पुण्य फल Ekadashi व्रत से प्राप्त हो जाता है। सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण में कुरुक्षेत्र में स्नान करने से जो फल प्राप्त होता है वही फल Ekadashi के व्रत से प्राप्त होता है। अश्वमेघ यज्ञ करने, एक हजार तपस्वियों को साठ वर्ष तक भोजन कराने तथा पंडितों और ब्रह्मचारियों को भोजन कराने से भी एक हजार गुना पुण्यफल अधिक प्राप्त होता है। कन्यादान करने से और भूमि दान करने से, और उससे भी सौ गुना पुण्य विद्यादान करने से प्राप्त होता है और विद्यादान से भी सौ गुना पुण्य भूखों को भोजन कराने से प्राप्त हो जाता है।
अन्नदान से ही देवता और पितर दोनों ही तृप्त होते हैं, पर Ekadashi के व्रत का पुण्य तो उससे भी बढ़कर है। हजार यज्ञों से भी अधिक Ekadashi के व्रत का पुण्य होता है। Ekadashi के व्रत का प्रभाव देवताओं को भी दुर्लभ है। रात्रि को जो प्राणी भोजन करते हैं उन्हें एकादशी व्रत का आधा फल प्राप्त होता है तथा दिन में जो एक बार भोजन करते हैं उसको भी आधा फल प्राप्त होता है। परंतु निर्जल व्रत रखने वाले को जो पुण्य फल प्राप्त होता है उसका वर्णन करने में देवता भी असमर्थ हैं। भगवान श्री कृष्ण के मुख से ये सब बातें सुनकर धर्मराज युधिष्ठिर हाथ जोड़कर बोले, हे भगवान, आप तो हजारों यज्ञ तथा लाख गौदान से भी एकादशी व्रत का महात्म्य बता रहे हैं। सो प्रभु, अब यह भी बताने की कृपा कीजिए कि यह तिथि सब तिथियों से उत्तम क्यों मानी जाती है। इसको जानने की मेरी बड़ी अभिलाषा है। युधिष्ठिर की बातें सुनकर भगवान श्री कृष्ण बोले, हे युधिष्ठिर, सत्ययुग में मुर नाम का एक भयंकर दैत्य था। वो बड़ा बलशाली और भयानक था। उस भयानक और प्रचंड शक्तिशाली दैत्य ने इंद्र, आदित्य, वसु, वायु, अग्नि आदि समस्त देवताओं को पराजित करके स्वर्ग से भगा दिया। तब इंद्र सहित सब देवताओं ने भयभीत होकर के भगवान उमापति भोले शंकर को अपने दुखों का कारण और उस भयानक दैत्य का वृतांत कह सुनाया। फिर देवता हाथ जोड़कर बोले, हे कैलाशवासी, हे अविनाशी, मुर दैत्य के भय से भयभीत होकर समस्त देवी देवता बेचैन हुए मृत्युलोक में मारे मारे फिर रहे हैं। समस्त सुर समाज को बेचैन देखकर और उनकी अनन्य विनय सुनकर भगवान भोले भंडारी बोले, हे देवताओं, तीनों लोकों के स्वामी और भक्तों के समस्त दुखों का विनाश करने वाले भगवान विष्णु की शरण में जाओ, वे ही तुम्हारे इस महान कष्ट का निवारण करेंगे। भगवान शिवजी की ये बात सुनकर इंद्र आदि सब देवता एकत्रित होकर क्षीर सागर, जहां शेषनाग की शैया पर भगवान कमलापति विश्राम कर रहे थे, शयन कर रहे थे, जा पहुंचे। वहां पहुंचकर भगवान विष्णु को सोते देखकर सभी देवता हाथ जोड़कर और नतमस्तक होकर स्तुति और विनती करने लगे। देवताओं ने कहा, हे शंख चक्र गदा पद्म तथा वनमालाओं से अलंकृत देवाधिदेव, हे देवताओं द्वारा स्तुति करने योग्य आपको कोटानकोट प्रणाम है। हे सुर नर मुनि और जन की रक्षा करने वाले महाप्रभु, आपको बारंबार नमस्कार है। हे दया के धाम प्रभु, आप हमारी रक्षा कीजिए। दैत्यों से भयभीत होकर हम आपकी शरण में आए हैं। आप ही इस समस्त ब्रह्मांड के कर्ता धर्ता और माता पिता हैं। आप ही उत्पत्ति और पालन करता तथा संहार करने वाले और सबको शांति प्रदान करने वाले हैं। आकाश और पाताल भी आप ही हैं। आप ही हम सब के पितामह सूर्य, चंद्र, अग्नि, वायु, ब्रह्मा, हव्य, कव्य, मंत्र तंत्र, यज्ञमान, यज्ञ कर्म, कर्ता और भोक्ता भी आप ही हैं। आप सर्वव्यापक हैं। आपके अतिरिक्त चर अचर कुछ भी नहीं है। हे महाप्रभु, दैत्य मुर ने हमें पराजित करके स्वर्ग से भगा दिया है। अब हम सब देवता इधर उधर मारे मारे फिर रहे हैं। सो हे मधुसूदन, आप उन दैत्यों से हम सबकी रक्षा कीजिए, रक्षा कीजिए, रक्षा कीजिए।
देवताओं की यह विनती सुनकर भगवान कमलापति बोले, हे सुरो, ऐसा मायावी दैत्य कौन है? उसमें ऐसा कितना बल है? वो किसके आश्रय है तथा वो कहाँ रहता है? यह सब मुझसे कहो। भगवान विष्णु की यह बात सुनकर देवराज इंद्र बोले, हे प्रभु, प्राचीन काल में नाड़ी जंघ नाम का एक राक्षस था। उसी का पुत्र महाबलशाली, महापराक्रमी और विश्वविख्यात मुर नाम का दैत्य है। वह चंद्रावती नामक नगरी में रहता है। उस महाअसुर ने समस्त देवताओं को स्वर्ग से निकालकर अपना अधिकार कर लिया है। वह स्वयं इंद्र, अग्नि, वरुण, कुबेर, यम, वायु, ईश, चंद्रमा, नैऋत्य आदि सबके स्थान पर अपना आधिपत्य जमाकर स्वयं सूर्य बनकर प्रकाश करता है। हे असुर निकंदन, उस दैत्य का संहार करके हम सब देवताओं की रक्षा कीजिए। हम सब आपकी शरण में हैं। इंद्र के ये वचन सुनकर भगवान कमलापति बोले, हे देवताओं, तुम न घबराओ, मैं शीघ्र ही तुम्हारे शत्रु का संहार करूंगा। तुम सब अब चंद्रावती नगर को चलो। समस्त देवताओं सहित भगवान विष्णु भी चंद्रावती नगरी को चल दिए। उस समय दैत्यराज मुर दैत्य सेना सहित युद्ध भूमि में बड़े अभिमान से गरज रहा था। उस महादैत्य की घोर गर्जना को सुनकर सब देवता भयभीत होकर चारों दिशाओं में भाग खड़े हुए। ये देखकर स्वयं भगवान विष्णु रणभूमि में पहुंच गए। भगवान कमलापति को रणभूमि में देखकर दैत्य दल ने नाना प्रकार के अस्त्रों शस्त्रों से भगवान विष्णु पर प्रहार किया। भगवान ने ये देखकर अपने तीखे बाण छोड़े, जो नागों की तरह से लहराते हुए जाकर दैत्यों के अंगों को बीधने लगे। सभी दैत्य उनके हाथों से मारे गए। केवल दैत्यराज मुर ही जीवित बचा था। दैत्यराज मुर अविचल भाव से भगवान के साथ युद्ध करता रहा। ये देखकर सुर समाज अत्यंत बेचैन होने लगा। भगवान जो भी तीक्ष्ण बाण उसके शरीर में मारते थे, वे उसके अंगों में पुष्पों के समान लगते थे। शस्त्रों से उस महादैत्य का शरीर छिन्न भिन्न हो गया था, परंतु वो फिर भी युद्ध करता रहा। तत्पश्चात भगवान और दैत्य का मल्ल युद्ध होने लगा। इस प्रकार दस हजार वर्ष तक दोनों का ही युद्ध हुआ, परंतु वो महाबली दैत्य फिर भी पराजित नहीं हुआ। तब भगवान उस मुर दैत्य से लड़ते लड़ते थक करके बद्रिकाश्रम को चले गए। वहां पर हेमवती नाम की एक सुंदर गुफा थी। विष्णु भगवान उस गुफा में विश्राम करने लगे। वह गुफा बारह योजन लंबी थी और उसका एक ही द्वार था। दैत्यराज मुर भी भगवान का पीछा करते हुए उस गुफा में पहुंच गया। वह दैत्य भगवान विष्णु को सोया देखकर उन्हें मारने के लिए उद्यत हुआ। वो अभी मारने का प्रयत्न कर ही रहा था कि उसी क्षण भगवान विष्णु के शरीर से एक अति तेजस्वी तथा अत्यंत प्रभावशाली कन्या अस्त्र शस्त्र धारण किए हुए उत्पन्न हुई। उस कन्या के बल पराक्रम को देखकर आश्चर्यान्वित होकर मुर उसके साथ युद्ध करने लगा। उस कन्या के युद्ध कौशल, पराक्रम तथा वीरता को देखकर दैत्य ने विचार किया कि इस कन्या को इतना भयानक युद्ध करना किसने सिखाया है, ये तो बड़ा भयंकर युद्ध करती है। वो अभी विचार कर ही रहा था कि उस प्रभावशाली देवी ने एक ऐसा बाण मारा कि दैत्यराज मुर का रथ टूटकर चूर चूर हो गया।
देवी ने उसके अस्त्र शस्त्रों को काटकर टुकड़े टुकड़े कर दिए। अब वह भयानक दैत्यराज मुर मल्ल युद्ध करने लगा, परंतु देवी ने धक्का मारकर उसे मूर्छित कर दिया। जब वह दैत्य मूर्छा से जागा तो उस कन्या ने उसका सिर काट डाला। फिर इस प्रकार से दैत्य तो पृथ्वी पर गिरकर मृत्यु को प्राप्त हुआ और बाकी के दैत्य भयभीत होकर पाताल लोक को भाग गए। जब भगवान विष्णु की निंद्रा टूटी तो उन्होंने मूर दैत्य के कटे हुए सिर तथा दोनों हाथ जोड़कर खड़ी हुई एक कन्या को देखा। तब भगवान उस कन्या से पूछने लगे कि हे देवी, जिस दैत्य के भय से इंद्रादिक सब देवता भयभीत होकर स्वर्ग को छोड़कर भाग गए थे, उसको किसने मारा है? वह कन्या कहने लगी, भगवान, जब आप निंद्रा में थे तब वह दैत्य आपको मारने के लिए उद्यत हुआ था। उस समय आपके शरीर से उत्पन्न होकर मैंने ही इस दैत्य का वध किया है। यह सुनकर भगवान बोले, हे देवी, तुमने इस दैत्य को मारकर देवताओं का महान उपकार किया है, अतः तुम इच्छानुसार वर मांगो। तब वह देवी बोली, भगवान, यदि आप मुझको वरदान देना ही चाहते हैं तो यह दीजिए कि जो मेरा व्रत करे उसके सब पाप नष्ट हो जाएं और वह अंत में मोक्ष को प्राप्त करे। रात्रि को भोजन करने वाले को आधा फल और एक बार भोजन करे उसको भी आधा फल प्राप्त हो। जो मनुष्य भक्तिपूर्वक मेरे व्रत को करे वह निश्चय ही आपके लोक को प्राप्त हो, और जो कोई मेरे व्रत में एक बार भी भोजन न करे उसको धर्म, धन और मुक्ति सभी चीजें प्राप्त हो। भगवान ने कहा, हे कल्याणी, ऐसा ही होगा। मेरे और तुम्हारे भक्त एक ही होंगे और वे जीवन में सभी सुखों को प्राप्त करेंगे तथा अंत में मेरे लोक को प्राप्त होंगे। क्योंकि तुम Ekadashi को उत्पन्न हुई हो, अतः तुम्हारा नाम Ekadashi होगा और तुम मुझको सब तिथियों से प्रिय हो। इस कारण तुम्हारे व्रत का फल सभी तीर्थों से अधिक फलदायी होगा। भगवान के ऐसे उत्तम वचनों को सुनकर वह देवी अत्यंत प्रसन्न हुई। भगवान कृष्ण ने आगे कहा, हे युधिष्ठिर, सब व्रतों में एकादशी व्रत का फल सर्वश्रेष्ठ है। एकादशी व्रत करने वालों को मैं मोक्ष पद देता हूँ, उसके शत्रुओं का नाश एवं समस्त विघ्नों को नष्ट करता हूँ। यह मैंने Ekadashi की उत्पत्ति का सब वृतांत बतलाया है। Ekadashi पापों को नष्ट करने वाली तथा सिद्धि देने वाली है। जो मनुष्य इस Ekadashi महात्म्य को पढ़ता अथवा सुनता है उसको अश्वमेघ यज्ञ का फल प्राप्त होता है। वह करोड़ों वर्ष तक विष्णुलोक में वास करता है और वहां भी उसका पूजन होता है। जो मनुष्य Ekadashi महात्म्य के चौथाई भाग को भी पढ़ता है उसके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। वैष्णव धर्म के समान अन्य कोई धर्म नहीं है और एकादशी व्रत के समान दूसरा कोई व्रत भी नहीं है। और अब बात करें एकादशी व्रत के पारण के शुभ मुहूर्त के बारे में, तो देखिए, अगर आपने 8 दिसंबर को Ekadashi का व्रत धारण कर रखा है तो आपको पारण करना है 9 दिसंबर को, यानी कि आज।
कब करना है पारण आपको? दोपहर के बाद, यानी कि एक बजकर सोलह मिनट से तीन बजकर बीस मिनट तक। और अब देखिए, जैसे कि बहुत से भक्तों के प्रश्न आएंगे कि दोपहर के बाद हमें व्रत खोलना है तो तब तक हमें क्या करना है, किस प्रकार से हम व्रत का समापन करें। तो देखिए, पूजा तो आपको सुबह ही करना है। सुबह जैसे कि आप उठेंगे, जैसे कि हर बार Ekadashi के बाद अगले दिन द्वादशी को आप विधि विधान से पूजा करते हैं, बिल्कुल पूजा आपको उसी प्रकार से करना है। दान की सामग्री भी आप उसी समय सुबह निकाल दीजिए। आप चाहें तो दान भिजवा भी सकते हैं। और सुबह की पूजा आरती कर लेने के बाद आप फलाहार कर सकते हैं, जैसे कि चाय पी सकते हैं, फल इत्यादि ले सकते हैं। जैसे आपने Ekadashi के दिन व्रत किया था, बिल्कुल उसी प्रकार से आज भी आपको व्रत में ही रहना है दोपहर तक, मतलब एक बजकर सोलह मिनट तक। तो तब तक आप फलाहार इत्यादि ले सकते हैं और आप दान की सामग्री निकाल सकते हैं, भिजवा सकते हैं। और फिर दोपहर के बाद जो शुभ मुहूर्त है उस समय में आप अपना व्रत खोल सकते हैं। और जिन भक्तों ने 9 दिसंबर को Ekadashi का व्रत धारण कर रखा है, उन्हें अपना व्रत खोलना है 10 दिसंबर को सुबह सात बजकर तीन मिनट से सात बजकर तेरह मिनट के बीच में। ध्यान रखिएगा, 10 दिसंबर को सुबह सात बजकर तेरह मिनट पर द्वादशी तिथि समाप्त हो जाएगी। तो द्वादशी तिथि समाप्त होने से पहले आपको अपना व्रत खोल लेना है और सूर्योदय के बाद ही व्रत खोला जा सकता है। तो सूर्योदय काल का समय 10 दिसंबर को सुबह सात बजकर तीन मिनट पर रहेगा। तो सात बजकर तीन मिनट से सात बजकर तेरह मिनट के बीच में 10 मिनट का समय है। इससे पहले आप अपनी जो भी पूजा इत्यादि है वो कर लीजिए और अपना व्रत समर्पित कर दीजिए, दान की सामग्री निकाल दीजिए। आप चाहें तो किसी ब्राह्मण को भोजन करवा सकते हैं या फिर दान निकाल सकते हैं। और भोजन इत्यादि सभी चीज़ें बनाकर रखिए। जैसे ही शुभ मुहूर्त का प्रारंभ होगा आप अपना व्रत खोल लेंगे। और व्रत किस प्रकार से खोला जाता है तो देखिए, व्रत खोलने के लिए जब भगवान श्री विष्णु की आप पूजा आराधना करते हैं तो उसके बाद से जो हम अभिषेक करते हैं भगवान श्री विष्णु का, ठाकुर जी का, पंचामृत से या फिर जल से, जिस भी चीज़ से आप अभिषेक करेंगे उसी चरणामृत को आप अपने हाथ में लेकर, दाहिने हाथ में लेकर और ग्रहण करते हैं तुलसी के पत्ते के साथ। ठीक है, सबसे पहले तुलसी का पत्ता और भगवान श्री हरि विष्णु का चरणामृत लिया जाता है और उसके बाद शुद्ध और सात्विक भोजन लिया जाता है। अच्छा, जिनके पास ठाकुर जी नहीं है, मतलब भगवान विष्णु की मूर्ति नहीं है, विग्रह नहीं है, तो उनको क्या करना है, आप गंगा जल ले लीजिए और तुलसी का पत्ता ले लीजिए। मतलब तुलसी के पत्ते और गंगा जल से भी आप Ekadashi का व्रत खोल सकते हैं और इसके बाद आपको भोजन करना है। अच्छा, बहुत से भक्तों के प्रश्न आते हैं कि क्या तुलसी का पत्ता और गंगा जल लेने के बाद हम भोजन कभी भी कर सकते हैं? नहीं, भोजन भी आपको शुभ मुहूर्त में ही करना होता है। जैसे कि जब आप भोजन करने बैठते हैं तब उसी के साथ आप चरणामृत भी लेकर बैठते हैं। सबसे पहले आप चरणामृत ग्रहण कर लेते हैं और उसके बाद से आप भोजन कर लेते हैं। Ekadashi का व्रत खोलते समय हमें कौन सी चीज़ खानी चाहिए? तो देखिए, Ekadashi का व्रत जब आप खोलते हैं, आप रोटी सब्जी से भी खोल सकते हैं व्रत, या फिर आप चाहें तो दाल रोटी सब्जी बना सकते हैं।
पूरियाँ बना सकते हैं, मतलब कोई भी चीज़ जो आप बनाते हैं ना, मतलब कुछ भी जो आप खाना चाहते हैं बना सकते हैं, आपके पास समय हो तो। लेकिन आपको ध्यान सिर्फ इतना रखना है कि आपको लहसुन प्याज का प्रयोग भोजन में नहीं करना है, गाजर मूली बैंगन ये चीज़ें नहीं लेनी है, मसूर की दाल या फिर शाक या फिर टमाटर, ये सभी चीज़ें भी व्रत के पारण के भोजन में नहीं बनाना है, बस इतना ध्यान रखना है। बाकी शुद्ध और सात्विक भोजन आप जो भी इस समय में बना पाते हैं आप बनाकर और सबसे पहले भगवान को भोग लगाते हैं। आप चाहें तो किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन भी करा सकते हैं। अगर ऐसा नहीं कर पाते हैं तो ब्राह्मण के निमित्त भोजन की कच्ची सामग्री निकाल दीजिए और फिर भगवान को भोग लगाने के बाद आप उसी भोजन में से प्रसाद स्वरूप स्वयं भी ग्रहण कर सकते हैं, मतलब और भी भोजन ले सकते हैं। लेकिन जो भगवान को भोग लगाते हैं उसमें से भी आपको लेना चाहिए और परिवार के लोगों को भी वितरित करना चाहिए। इसके अलावा कहा जाता है कि जैसे कि हम जब अपना व्रत खोलते हैं तो अपना व्रत खोलने से पहले जीवों को भोजन ज़रूर कराना चाहिए। तो वैसे तो ब्राह्मण को भोजन कराना चाहिए, लेकिन ऐसा अगर नहीं होता है तो गाय को या फिर चींटियों को या फिर पक्षियों के निमित्त थोड़ा भोजन निकाल कर रख दीजिए या फिर खिला दीजिए और उसके बाद आप शुभ मुहूर्त में अपना व्रत खोल लीजिए। और अब कई भक्त हैं जो कि 8 दिसंबर और 9 दिसंबर दोनों ही दिन व्रत कर रहे हैं, तो उन्हें व्रत कब खोलना है? देखिए, आपको व्रत 10 दिसंबर को ही खोलना है, शुभ मुहूर्त वही रहेगा सुबह सात बजकर तीन मिनट से सात बजकर तेरह मिनट तक। और आप दोनों दिन व्रत धारण कर रहे हैं तो आप दोनों दिन फलाहार के द्वारा ये व्रत धारण कर सकते हैं। या फिर आप चाहें तो जैसे कि 8 दिसंबर को अगर आपने फलाहार के द्वारा व्रत किया है तो 9 दिसंबर को आप चाहें तो निर्जल व्रत भी धारण कर सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप निर्जल व्रत करते हैं तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखकर ही करिएगा, नहीं तो फलाहार के द्वारा आप दोनों दिन व्रत धारण कर सकते हैं। और फिर 10 दिसंबर को सुबह सात बजकर तीन मिनट से सात बजकर तेरह मिनट के बीच में आप अपना व्रत जरूर खोल लीजिए। तो दोस्तों, ये है आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपके लिए उपयोगी होगी। अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे।